हाई काईज, वेरी वेरी गुड बॉर्निंग, कैसे हैं आप लोग, वेलकम बैक टो माई चैनल, मैं हूरूची, और देखिए आज कैसा अजीव सा वैदर है, उदर धूप निकली हुई है, और बारिश भी हो रही है, काले बादल भी है, और साथ में बहुत तेज धूप है, ये चौड़ी की फलियां है, और इनके दाने कुछ मैंने निकाले हुए है, और ये बैंगन और आलो के साथ बहुत टेस्टी बनती है, बिल्कुल टिपिकल गुजराती सबजी है, ये गुजरात में बहुत बनाई जाती है, तो इसकी तियारी मैंने की है, तो यहाँ पे टम और इसके बाद डिरेक्ली लसन, हरी मिर्च और अद्रक, ये तीन चीजों को मैंने कूट लिया है, तो वो डाल दिया है और इसके बाद बस थोड़ा सा ही उसको कुछ सेकेंड के लिए लसन को बहुत ब्राउन नहीं करना है, बस प्यास डाल देना है, तो ये बिल्कुल टि प्यास को फ्राई करना है, बहुत जादा नहीं, बस फिर टमाटर डाल देने, तो टमाटर डाल दिये, मैंने अब इसको भी चला लेंगे, और इसमें डालेंगे मसाले, बहुत जादा टमाटरों को भी फ्राई नहीं करना है, इसमें थोड़ा क्रंची ही रखना है, हल्दी डालेंगे, मिर्ची डालेंगे, धनिया जीरा पाउडर डालेंगे, और इसको अच्छी तरह से चला देंगे, और बस हलका फुलका सा मसाला भूनके, फिर ये सबजी जो है, आलू, बैंगन और चौड़ी, आलू भी इसमें मैंने एक ही डाला है, दो बैंगन डालेंगे, और में थोड़ा पानी जाएगा, तो थोड़ी दिर पहले इसको ऐसे ही फ्राई करेंगे तेल में, ये देखिए, मैं थोड़ी दिर के लिए फ्राई कर रही हूँ, हलका फुलका सा पानी डलेगा, बस इतना कि सीटियां लग जाएं, तो सबजी जले ना, वैसे ही सूखी सबज बनती है, लेकिन लिपटवा बनती है, मतला हलका सा-सा पानी होता है बहुत, तो इसको पहले तो फ्राई कर लेंगे थोड़ा सा न, ऐसे ही फ्राई कर लेंगे, तो अच्छी बनती है सबजी हलका फुलका पहले फ्राई कर लो, आप चाहो तो सरसु के तेल में भी ट्राई क और आज रात को एक अच्छी सी रेसिपी आने वाली है यह तो मैंने वैसे ही बस शेयर कर दी चलिए एक चीज के बारे में बताती हूं आपको तो आज मैं आपको बताती हूं एक अच्छे से शांपू कंडिशनर के बारे में और आप लोग मुझे पूछते भी रहते हो वाओ के बारे में बताओ दी थी जब जितने भी मैंने अभी तर की उसकी है सबके सब्सक्राइब के मेरा एक्स्पिरिंस काफी अच्छा है यह जो वाओ का शांपू कंडिशनर जिसके बारे मैं आपको बता रही हूं यह रेड ओनियन ब्लाक सीड ओयल के साथ है और इसके अंदर पीजी डर्मेट जीकली टैस्टेड है इनके प्रोड़क्त सारे बहुत ज़्यदे नैच्रल होते हैं यहां को हमेशा से बताती हूं और शैंपू की बात करों तसी कोई परभी नहीं सिलिकॉन नहीं यह पीजी नहीं डर्मेटॉलीजी कली टैस्टेड तो यह बहुत ही अच यह देखिए, बहुत ही soft pristle sense, कि आप देख सकते हो कितने soft है, बहुत ही अच्छा वाला मतलब किया उनों आपको एक बढ़िया वाली मसाद देता है, तो आप शांपू के टाम पर भी यूज कर सकते हो, मैं अच्छा पर कर दो आपको में दिखाती हूँ, कि मैं जब शांपू वाव onion range काफी famous है, वाव का onion range बहुत ही अच्छा है, इन products में total natural ingredients यूज होते हैं, इन में कोई artificial chemicals यूज नहीं होते हैं, cruelty free products होते हैं, यानि कि इन products का कोई भी test animal पे नहीं किया जाता है, नहीं animal का कोई भी ingredient इन products में यूज होता है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं QR code, त उसको scan करते ही product की authenticity पता चल जाती है, QR scanner से उसको scan किया जा सकता है, और उस पर reward point मिलता है, जो हम redeem कर सकते हैं next purchase के लिए है, इन products में हिमालियन range का भी ingredient होता है, और अगर packaging की बात करूँ, तो eco friendly packaging में आते हैं, means कि environment के लिए भी काफी अच्छे होते हैं, और इनके यहाँ जो आप भी launch करी है, जिसका नाम है buy wow, इसका link पे description box में छोड़ दूगी, आप जब भी buy wow की app की through, आप shopping करेंगी, तो आपको मिलेगा वहाँ पे बहुत सारा अच्छा अच्छा offer, तो मैं आपको बताती हूं किस तरह से shampoo करना है, तो यहाँ पे मैंने shampoo ले लिया है, थोड़ा स अच्छा हो जाएगा, साथ साथ आपकी scalp एकदम clean हो जाएगी, जो भी dust, dirt, grime, जो कुछ भी आपके बालों में चिपक गया होगा, scalp पे चिपक गया होगा, वो सब निकल जाएगा, आप इसको conditioner के time पे भी use कर सकते हैं, और आप इसको hair oiling के time पे भी use कर सकते हैं, तो मैं आपको जानकारी दे दी है, जो कि आपको पूरी तरह से समझ आ गई होगी, अगर आपको product पसंद आ रहा है, तो link आपको description box में मिल जाएगा, पापे आपको सारी details मिल जाएगे, तो जाएगे, चेक कर लीजे, आज ही भाई कर लीजे, तो चलिए, आगे का vlog, जाएगे होती थी, गाईज, लेकिन आज कल मुझे बहुत मींद आ रही है, पता नहीं, थकान-थकान सी है काफी दिन उसे, तो मैंने तकरीबन एक देड़ घंटा में सो ही हूँ, अभी ने अपना स्कूल का work incomplete रखा हुआ था, मैं पूरा नहीं कर रहा था तो आज उसे विवेक लेक प्रिट नहीं होता, तब तक तुम नहीं जाओगे, और ऐसे ही करना चाहिए, क्योंकि बच्चों की आदत होती है, बच्चे न अपना काम टाइम से पूरा नहीं करते, और फिर जो है, वो पैंडिंग होता चला जाता है, तो बैटर है कि एक दिन उन्हें खेलने न भेज के हम उनका काम कंप्लीट करा दें, वो जाधा बेट रहेगा, तो इसलिए आज उसको हमने बिठा दिया हुआ है, तो फृशा अपनी ओंडाइन क्लास पे है, उसके ओंडाईन क्लास चल रही है, वो अपनी ओंडाइन क्लास पे दूसरे वाले रूम में बैठी हुई है, हमार तो फिर मिलते हैं, आराम से हाई गाई कैसे अब सब और मेरे कम एक दिवाए मॉम सेनल इंडिये अज क्या होगी अज मेरी अवाज को अज मेरी अवाज बहुत खराब है क्योंकि मेरी आखी ने खुलनी में बहुत तीन दारी है मैं सुवर से बहुत मतलब 6-7 बर मुद दू अचुकी हो घरा आखी किना पानी रहा है तिकिन कुछ हो नहीं रहे मेरी आखे चोटी की चोटी है बड़ी कर्चफ आखी में सपानी देज्टाए अज मेरी अजा लगाते हूं मेरे आखों मेरे इतनी जलन होती है निकालने के बाद भी दो दिन तक रहती है तो कल गलती हो गए मुझे हुआ जाने के बाद यह waterproof तो गाइस आजाईए आप भी हमारे साथ गर्म गर्म चाई एंजॉय कर लीजिए और यह जो बड़ा सा डब आप देख रहे है ना इसमें हम बड़े-बड़े पैकेट सकते हैं हमारे नाशते के जैसे के नमकीन का पैकेट बटर जो यहां पे गोल जो अभी में निकाल के रख यह सब में एक बड़े डब्बे में करके रख देती हूं बहुत सारा नाशता था इसके अंदर थोड़ा खतम हो गया है और यह स्टील की प्लेट लाने का रीजन ही है जैसे कुछ लोग कह रहे थे न अब ट्रे में रखके क्यों नहीं लाते क्योंकि हम साथ में फिर इसमें इन चीज़ों में न तो बस इसलिए फड़ा फड़ थाली में ले आती हूं ताकि उसी में मैं चिवडा निकाल के रख सकूं यही रीजन है गाईज तो यहां पर देखिए थोड़ा सा चाई पीने के बाद मैं का चलो घर भी ठीक कर देते हैं यहां पर अभी पढ़ रहा थ आज उसको काफी सारा उसका work incomplete था जो के काफी complete करवाया है तो फिर sofa वगरा यहीं बैटके पढ़ रहा था न तो यह सब ठीक कर रही हूं मैं और कुछ लोग कहरे थे sofa change कर लो लेकिन अभी तो कहां से possible है अभी possible नहीं है lockdown के time में तो मतलब एक एक पैसा बचा के चलना है या और जैसे के कल के vlog पे भी कुछ comments आये जो के मैंने delete भी कर दी है मुझे अच्छे नहीं लगे मेरे comment section में को comments के like आप कपड़े तो बहुत अच्छे पहनते हो और बोलते हो कि तकलीफ है तो यह कपड़े कोई आज के खरीदे हुए नहीं है guys हमारा वक्त अच्छा भी था और so guys मैं दुद्पीरी हू ओजीवा आएगे as मैंने डाइट स्टार्ट किया बहुत काम खारी हूँ अच्कल तो इसलिए ओजीवा नेसेसरी मिली है तो इसलिए ओजीवा नेसेसरी होता ही क्योंकि वरक आप के टाइम पर आपके प्रोटीन और उसलिए फैट के साथ लूज हो अब ना मैं अपनी डाइरी लेने के लिए आई हूँ यह जो मेरा सिरहाना है जहां में सूती हूँ इसके ड्रॉर में हमेशा मेरी डाइरी होती है जिसमें में मेरे अपने यूचूब के कुछ वरक यूझो कौन सा विडियो कब बनाना है कुछ डेरिकिट वीडियो प्रोड सच बोलू ना तो मेरे मम्मी भी कई बर मुझे बोलती थी कि तू हिसाब लिखा कर तो तुझे पता रहेगा लेकिन मैंने कभी मेरे माबब के कहने पिर भी वह काम नी च कहने का मतलब है जो काम मेरे माबाप मुझसे नहीं करवा पाए ना वो पती देव ने मुझसे चुटकी में करवा लिया ऐसे होते हैं पती लोग तो वहीं बतारी हूँ आज सुम्हे में काफी डाटा इन्होंने मुझे के तुम हिसाब नहीं लिखती हो क्योंकि मुझे ना दो गया तो ही हमें महीने के अंडिंग में पता चलता है कि हमने कौन से खर्चे बीना बाद के की ये और कौन से काम के की ये तो हम बीना बाद के खर्चे को कट आफ कर सकते हैं बहुत ही flexible हूँ अगर मुझे बहुत थकान लग रही है तो मैं छोड़के सो भी जाती हूँ क्योंकि equally जितना घर का काम important है उतना ही जरूरी है खुद का ध्यान रखना खुद की सेहत का ध्यान रखना क्योंकि हम ठीक रहेंगे ना औरते तो ही काम चलेगा अगर औरतों को कुछ हो जाए ना तो घर का सारा काम स्टॉप हो जाता है और एक घर पूरा औरत की उपर ही चलता है घर के काम को लेके तो बहुत जरूरी होता है खुद पे भी ध्यान देना यहां मेरी किचिन साफ हो गई है आज मैं सुची हूँ सोया बीन चंक्स का पुलाओ बनाने का तो बस वही बनाओंगी यहां पर प्रिशा देखिए पानी लेके गई है उसके ऑनलाइन क्लासेज चल रहे है शाम को उसके ऑनलाइन ट्यूशन क्लास चलते हैं सुबह में उसके ऑनलाइन स्कूल के लेक्चर्स चलते हैं यह बहुत ही जादा बिजी रहती है और एक सेट में मैंने वाशिंग मशीन लगा रखिए गाईज यह देखिए इसके ऑनलाइन मीटिंग चल रहे है तो यहां पर मैं कपड़े सुखाने के लिए आई हूँ क्योंकि कपड़े भी धूल रहे है और विवेक भी मेर बोला कि थोड़ा सा लॉगडाउन का टाइम है इसलिए हर एक का ऐसा होता है कि फालतू पैसा नहीं खरच करना जब तक काम चल रहा है तब तक चलाओ और चलाना भी चाहिए तो यहां पर मैं एक के उपर एक कपड़े डाल रहे हूँ आप देख रहे हूँ क्योंकि इस पि बियानी भी बनती है लेकिन आज मैं पुलाओ बना रही हूँ और जितनी चीज़े घर में एवलेबल है उनी से बना रही हूँ और यह काफी टेस्टी लगता है तो मैंने पानी गरम कर लिया है और यह एक पैकेट सोया चंक्स में पूरे के पूरे डाल दूँगी एकी साथ बिगो दूँगी तो इनको गरम पानी में बिगोना पड़ता है पहले तो मैं इनको सबसे पहले गरम पानी में डिप कर दूँगी तो यहां मैंने पानी गरम करके रखा हुआ आपने देखा तो इसमें मैं यहां पे डिप कर दूँगी इसको कम से कम भी नहीं तो 10 मिनिट इनफ हो जाएगा जितनी देर में सब कट वगरा करूंगी थोड़ी बहुत चीज़े उतनी देर में यह सॉफ्ट हो जाएगे फिर इसका यह वाला गरम पानी निकाल के ठंडे पानी से दो के इसको स्क्वीज कर ले ना इसके पानी को तो यह देखी एक बर मैंने चला दिया अ और बहुत टेस्टी बनते है बासमतिरा इसका कोई भी पुलाव बना लो आप कोई भी बिर्यानी बना लो तो इसको मैंने भीगो दिया आप इसको साइड पे रख देती हूं और बाकी की तैयारियां शुरू करती हूं यह काफी सॉफ्ट होने लगा है पर अभी थोड़ी स बहुत सारी आइड करती हूं तो काफी न्यूटिशिस हो जाता है बच्चे बहाने खा लेते हैं अधबाइस बच्चे जो है ना अनाटक करते हैं प्रिशा तो सब खा लेती है अभी का थोड़ा रहता है तो यहां पे मैंने टमाटर काट लिया हरी मिल्ची को भी छोटे पी को चोटा चोटा आप जितना जैसे आपको पसंद है उसके अकॉर्डिंग आप डाल सकते हो ऐसा कुछ नहीं कि आपको इसी तरह से डालना है और आप जब इसे कुक करोगे तो चाहे आप सरसो का तेल यूज़ कर लो चाहे आप रिफाइन ओल यूज़ कर लो या देसीगी म पानी निकाल दूँगी और थोड़ा सा आरो का ऊपर का ठंडा पानी ले लोंगी नॉमल वाटर ताकि मैं स्क्वीज कर सको नहीं तो हाथ में गरम लगेगा अब इसको स्क्वीज करके मैं इसी वाली प्लेट में साइड पे रख दोंगी तो इसका ना वो भी आता है क्या ब बहुत बढ़िया बनता है कीमा से आप नॉन्वेज मत समझेगा सोया कीमा तो बहुत ही बढ़िया लगता है तो मैंने सब निचोड के रख लिए साइड पे अब देखे सारी की सारी त्यारी मेरी डन ये कसूरी मेथी भी मैने निकाल ली है और चलिए आप शुरू कर देते था मैंने साफ करवाई थी कुछ दिन पहले लेकिन अवी कल आगे रूम में लेके आया था नमक डालने के लिए किसी चीज में तो वो उससे थोड़ा सा हिल गया था परसो परसो तो वो थोड़ा सा मसाले हो हो गया तो मैं एक दो दिन में से फिर से साफ करवा दूंगी अच्छी लगते हैं और फिर प्यास डाल देना है तो थोड़ा नमक डाल देंगे जिससे के फड़ा फट कुक हो जाए तो ऐसा नहीं है कि मैं मसालदानी गंदी रखती हूं कोई भी इंसान जब इतना सारा काम करता है तो वो एक ही काम क्यों जोड़ेगा बस यह अभी से हि पुलाओ नमक डाल देंगे और इसको भी हम चला लेंगे अच्छे से और थोड़ा सा कुक कर लेंगे तो यह पुलाओ काफी अच्छा लगता है और फटा-फट से हो भी जाता है इसमें टाइम भी नहीं लगता और दो पर में पूरा खाना खाया था ना तो अब यह हमारा चल जाएगा और इस बहाने बच्चे जो है नियूटी निगेट्स कहा लेंगे बागी सोया बीन कौन खाता है बच्चे बहुत कम खाते हैं तो अब इसमें थोड़े बहुत मसाले अट करेंगे लाइक खल्दी डाला मैंने मिल्ची पाउडर जाएगा तनिया जीरा हो जाए और इसके बाद इसमें एड कर देंगे जो कैप्सिकम कटी हुई रखी है वो यहां पर आप कैरेट फ्रेंच बीन्स जो भी आप डालना चाहें मटर अगर हो तो सब डाल सकते हैं और साथ में सोया चंग्स तो बहुत ही बढ़िया लगता है तो यहां पर मैं कश्मीरी क्या होती है पता है कि वो रियल मिर्ची होती है उसमें कोई कलर एडिट नहीं होता है लेकिन वो सिर्फ कलर देती है तो वो नुकसान बिल्कुल भी नहीं करती है I think so फिर पता नहीं मुझे तो यहां मैंने सोया चंग के एड कर दिया थोड़ा नमक एड कर दिया और अब प तो यह बहुत ही अच्छे तरीके से मसाले हमारे सोया चंग्स के अंदर तक चले जाएंगे और बहुत अच्छे लगेंगे इसके साथ आप खीरे का रायता भी बना सकते हो कोकुंबर रायता मेरे यहां पर तो आज कोकुंबर भी नहीं है कई बार होता ना घर में सब चीज एविलेबल नहीं होती यार तो उसको आप एजी ली लीजेगा तो क्योंकि पहले से प्लैंड होता नहीं है कि यह रेसिपी शेयर करनी है तो बस इसका फटा फट सारा समान मंगवा लो मेरे साथ तो ऐसा होता नहीं है मैं बहुत रियल हूँ आप लोगों के साथ जो बन रह है उसे साब से डाल दीजे और फिर यह जब हलके से फ्राई हो जाए ना चाबल क्योंकि इस तरह से जब फ्राई करते है ना तो बहुत बढ़िया फ्लेवर आता है बस फिर पानी डाल देना है जितना भी आपको डिजाइड वाटर है मतलब जादा तो नहीं बढ़ेगा बा सूरी मेथी डाल दिया है इसका फ्लेवर भी बहुत ही बड़ी आता है बस अब चाहें तो आप इसके उपर से एक चंबर देशी की डाले फ्लेवर के लिए या बटर डाले और फिर इसको बंद करके सीटिया लगा दे पानी देख लीजे आपके इसाब से जैसे मैंने बोला मैं तो अंदाजे से डाल देती हूँ बासमेती राइस में जाधा पानी वैसे जाता नहीं है नहीं तो चिपची पे राइस हो जाते हैं इसलिए ध्यान से डालिएगा और बस अब इसको बंद कर देंगे तो ये पुलाव ज़रूर ट्राइ कीजेगा बहुत ही है फटा- आपको तड़का लगा दिया न्यूटी नेगेट्स यानि के सोया चंग वाला पुलाव बहुत अच्छा लगता है और इसलिए मैंने का चलो आपके साथ रैसे भी शेयर कर दो वैसे कई तरह से बनता है ये तो पुलाव की फॉर्म में मैंने बनाया है सोया चंग की बियानी मेरे घर में फिलाल सिर्फ कैपसिकम था अच हरा दनिया भी नहीं है हरा दनिया जैसी आता है समझ लो आप एक-दो दिन में मैं पूरा कर डालती हूं और विवेक के पीचर लग जाती हूं आज मैं शामगों ने बोली लेकिया हूं लेकिन ये बोले अब मैं नहीं जा रहा ह मज़ा आता है और आज सुबह में जो सब्जी बनाई थी थी ना वह बिलकुल गुजराती सब्जी मतलब चॉडी बोलते है उसे इहां पर फल्ली थी ना इतनौ जो चॉडी की फली भोलता तो मुझे नहीं पटा आपका उदर मिलेंगी या नहीं मिलेगी हमारे यहां पर मि तो चलिए फिर अब आरावन से मुर्दी आपको खाना वाना खाके और बनता है तो दिखाती हो कैसा लगता है यह पुलाओ अच्छा लगता है जब कोई आप्षिन ना मिल रहा हो सोया चंकी सबजी भी बहुत अच्छी लिगते है आलो के साथ और यह नूट्रिशिस भी होते लेकिन आज बच्छों को लगे जोरो की भोग तो मैंने सीठी निकाल दी है विसल और अब इसे खोलते हैं देखिए कितना यमिलीशिस लग रहा है तो सबसे पहले तो इसके अंदर एक चमच भर के देसी ही डालना है इसका फ्लेवर बहुत बढ़ी आता है यहाँ पर आप इस फ्लोग को भी लाइक जरूर कर दीजेगा बाबाई ठेक केर लव यू